नमस्कार दोस्तों टार्गेट विद परिहार चैनल में आपका स्वागत है इस चैनल के माध्यम से आप लोगों को विद्यार्थी जीवन से सम्मंदित सभी सुचना है प्रजान की जाती है उसी क्रम में आज के इस वीडियो में भी हम लोग बात करेंगे विद्यार्थी तथा चलिए ठीक है डेट दोलाक नुकुरिया दी होंगी उसकी जगए दुगना बता रहे हैं लेकिन आज तो इतना बड़ा जूट बोला है जिसे बच्चा बच्चा भी जानता है और मुख्यमंत्री योगी अधितनात ने ऐसा जूट क्यों बोला है इसका जवाब अब आप ही देंगे कमेंट बॉक्स में यह सीम योगी अधितनात का ट्विटर हैंडिल यह मैंने खोला है कोई स्क्रीन सॉट नहीं है और यहां पर आप लोग देखते जाए यह आज ही का ट्वीट है बारा घंटे पहले का और पहले तो फोटो इसकी बहुत पहले आई थी मेरे पास मैंने ट्वीटर खोला उनका और इस तरीके से देखा और यह योगी अधितनात ऑफिस और वेरिफाइड पेज का है जिसमें लिखा है सरकारी नोकरी हेतु आयूजीत परिक्षाओं के समय बद्ध परिणामों एवां पारदर्सी चेन प्रक्रिया के लिए मुक्यमंत् है चुकि सब कोई जानता है कि राजसुलेखपाल की जो भरती है वो छह साल से नहीं आई है समाधवाजवादी पार्टी की जब सरकार थी 2012 से लेकर के 17 तक तब यह यूपिट्रेपल ऐसी के पहले यह भरती करवाई गई थी यह टीस एक कंपनी थी जिसने रिटन का एक्ज जोड़ करके रिटन के नंबर जोड़ करके हर जिलेगी अलग-अलग मेरिट बनी थी इस तरीके से यह भरती हुई थी और राजसुलेखपाल की भरती को काफी फेर भरती माना जाता है इसके लावा किसी भरती को फेर नहीं माना जाता है लेकिन यह भरती हुई थी 2015 में और परिणामों एवं पारदर्शी चेन प्रक्रिया के लिए मुक्य मंत्री स्री माययोगी अधिदना जी को धन्य वाद गापित करते हैं श्री दुरुगेश चौधरी जी की निक्ती राजसु लेखपाल के पद पर पूर्ण पारदर्शिता के साथ में हुई है अब बताईए य पर हमारा फाइनल डिजल्ट आया जिसमें मैं राजोस लेखपाल पत्पे चैनित हो गया था इस दर्मियान हमारे लिखित पर इस परिच्छा से लेकर अंतिम सेलेक्शन तक पूरी इनिस पच्छता सिक के साथ वर्क किया गया था इस पर सेलेक्शन पूर्सीजर में उसके बा अच्छी से आच्छी योजनाए हैं जिसको किरिया वनन करने में हम लोगों को बहुत ही उथ्सा और अच्छा लगता है यह जड़ंति करने में तहरी चैनि दारी उक्रदेश को बहुत ने वार्बद देथा कि आपकी कितना बड़ा जूट योगी आधितनाथ जी के ट्वीटर हैंडिल से बोल गया है और इसके बारे में खुद मुख्यमंत्री को जवाब देना चाहिए कि आखिरकार माजरा क्या है और यह निक्ति कब हुई किस तरीके से यह वीडियो बनाए गया इस यह वीडियो ब जाओ वो ठीकी कह रहे थे सुनी के ने सुनी कहानी बताओ अंधेर नगरी चौपट राजा और जो हमारा उत्तवदेश में हो रहा है कि अंधेर नगरी चौपट राजा दिन दाड़े रेप और रात भर गांचा रात भर गांचा अंधेर नगरी चौपट राजा दिन दाड़े रेप और रात भर गांचा जिसको भी देखना है तो यूपी में आजा तो रात भर गांचा और मैं आपको कहूंगा कि आप लोगों को जादा से जादा इस वीडियो को वाइरल करना डरने की कोई बात नहीं है और आप लोग इस वीडियो को जितना जादा जादा वाइरल कर सकते हैं इस वीडियो को आप वाइरल करें यह चात्रों की बात है एक भी भरती का जो विद्यारती है वो नोकरी नहीं कर रहा है जिसका विज्ञापर इन्होंने निकाला हो बीस-बाइस भरतीयां पूरी तरीके से फंसी भी है नई भरती जिक्षामित्रों के अलावा कोई नहीं आई है एल्टी की विद्यारतियों का भी बेतन बना नहीं है लगनाव लोग दोल रहे हैं और उत्रकंड में चोगी सरकार जो है वो बदली जा रही है बदल बदल दी गई है या उसकी बॉखलाहाट है उसका डर है या इमेज बिल्डिंग की जा रही है चुनाओ आने वाले हैं क्या बात है जो भी हो वो बात हैं आप लोग तै करेंगे आप लोग वीडियो को जाते से दा वाइरल करिए और यह वीडियो वाइरल करने वाला है भी पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद